खबरिन दौर से है जहांके जूनी के रहने वाले एक मोबाइल व्यापारी ने सुसाइट कर लिया सो मारात घर पहुचने के बाद व्यापारी ने फासी लगा ली रात में पती ने उन्हें देखा तो परिवार के लोगों को जानकारी दी प्रकास ने एक पेज का सुसाइट नोट भी लिखा है जिसमें उसने अपने दोस्तों और रिष्टदारों और परिवार से माफी मांगी है इसके साथ ही बेटे और बेटी का ध्यान रखने की भी बात कही है प्रकास ने सुसाइट नोट में ये भी लिखा कि जीवन में जो भी करें उसे विवस्ते तरीके से करें ताकि परिशान ना होना पड़े परिवार के लोगों ने बताया कि प्रकास की डॉलर मार्केट में मुबाइल की शॉप है वहीं दो भाई अलग रहते हैं उनके परिवार में पत्नी और एक बेटा-बेटी हैं जो की पढ़ाई कर रहे हैं दोस्तों के मुताबिक संभावता कर्च के चलते प्रकास ने कदम उठाया है पुलिस ने सुसाइट नोट जब्त कर लिया है पत्नी और बच्चों के बयान नहीं हो पाए हैं अभी किसी कारण से फासी लगा लियाता है जिसके जानकारी अभी तक प्राप्तनी है स्वाइट नोट में लिखा है कि अपनी मर्जी से फासी लगा कर करणा वैसा लिखा है